हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको कविता सात भाइयों के बीच चंपा By कात्यायनी कविता सम, की समीक्षा करूंगा। सात भाइयों के बीच चंपा By कात्यायनी। इस कविता में स्त्री विमर्श के पर कात्यायनी जी ने अपना विचार व्यक्त किया है। समीक्षा। प्रकृति ने स्त्री और पुरुष को एक दूसरे के पूरक बनाया है। एक के बिना दूसरे का अस्तित्व नहीं। दोनों का एक दूसरे के लिए सम्मान महत्व है। हर युग में स्त्री पुरुष की सहभागिता सहभागिना भागिनी बनकर उसका साथ देती रही है। पर आश्चर्य की बात यह है कि जिस स्त्री का साथ पुरुष के लिए अपरिहार्य है उस उसी स्त्री के साथ यह पुरुष प्रधान समाज असमा असमानता का व्यवहार करता आया है। पुरुष समाज के लिए स्त्री का परिवार और समाज में महत्वपूर्ण दायित्व होते हुए भी उस उसके लिए वह स्त्री अपेक्षित रही है। चाहे पिता हो, पति हो, भाई हो के लिए स्नेह और प्रेम का पात्र हुए होते हुए भी उसकी परिस्थिति और भूमिका उसके जैसे नहीं रही है। आखिर क्यों? सात भाइयों के बीच चंपा उसी पुरुष मानसिकता की कहानी वाली कविता है। स्त्री जन्म के साथ ही पर उस पर कई प्रकार के बंधन लगा दिए जाते हैं। सारे प्रश्न उसी से, क्यों, कहाँ, कैसे, सारी अपेक्षा उसी से है जिसका प्रारंभ उसी के परिवार से होता है। ऐसा लगता है जैसा उसका जन्म ही यह सब सहने के लिए हुआ है। कवित्री कात्यायनी ने चंपा शीर्षक के माध्यम से उसी फूल की तरह कोमल सुंदर बालिका की कल्पना की है जो अपने सात भाइयों के बीच सहती सह सयानी होती है। कविता सात भाइयों के बीच चंपा सयानी हुई। निर्भय निस्संग चंपा मुस्कुराती पाई गई। सात भाइयों के बीच चंपा जो समूचे स्त्री समाज का प्रतिनिधित्व करती है, हमेशा से दूसरे के ऊपर निर्भर रहती है। जन्म के बाद शादी तक पिता के ऊपर निर्भर, शादी के बाद पति के ऊपर निर्भर, वृद्धावस्था में बेटों के ऊपर निर्भर। यह क्या यह स्त्री क्या सच है? कवित्री का उद्देश्य स्त्री जीवन के इन तीन जीवन काल को लेकर उसको इस असमानता से बाहर निकालने का ही विमर्श है।
इस विमर्श का यह अर्थ नहीं है कि स्त्री पुरुष की तरह परिवार और समाज में अपनी अस्तित्व स्थिति दर्ज कर ले, बल्कि स्त्री विमर्श का अर्थ यह है कि वह अपने कोमलता के साथ ही उसी रूप में निर्णय और अधिकार की स्वामिनी बन जाए जहां उसे अपने होने का स्वयं गौरव प्राप्त हो। Thank you for watching.